एलो डियर स्टुडेंट मैं निकेत पाठक आप लोगों का टॉप 10 क्लास में स्वागत करता हूँ डियर स्टुडेंट इस से पीछले वाले क्लास में हम लोगों ने पहला चैप्टर के सणी आती के सारे निम्रिकल को सॉण कर लिये थे आज के क्लास में जो है एंसी आइट के सिकेंट फिकरर करेंगे लोगों क्या कि नाम हमने बताया इस्तिर्व व्यभू अथा बैदूत धारिटा यानि हमें स्ट्रेप्टर के अतरगण आपको क्या-क्या परना है सबसे पहली टॉपिक पढ़ने का बैदुद विभ Pvव क्या होते है फिर बैदुद विभव प्रवनता प्र अपरो किया होती उस्से पामनेरे होते हैं तो सबसे पदमब जानेंगेolla थ्यान से समझेगा, पैदुद विभव क्या होती है, थ्यान से समझेगा, बैदुद विभव क्या होती है, हमने आप से कहा, कि आप क्या लिशेगा एक आवेस रख लेते हैं माल लेते हैं एक आवेस रख लेते हैं प्लस क्यू आवेस अब ये प्लस क्यू आवेस क्या है कि इसके चारो और जो है एक छेतर होगा क्या होगा इसके चारो और एक छेतर होगा जिसे हम लोग क्या कहते हैं विद्दुद छे उसके बाद हमने क्या कहा कि चर्चा करते हैं कोई अनंत पर कोई एक परिछड आवेस को रख देते हैं परिछड आवेस को अपने रख दिया चलिए बात करते हैं अब इसको यहां से विद्धु छेत्र के किसी एक बिंदु तक A कोई बिंदु है वहां तक इसको लाना है तो इसको यहां से यहां तक ले आने में किया गया कारिमाल लेते हैं डबलू है क्या मैंने बताया फिर से एक बार रिपेट करते हैं हमने क्या बताया कि अनन्त से किसी परिचड आवेश को बिद्धु छेत्र के भीतर किसी एक बिंदु तक ले आनी में जो कारि किया वो और जिसको ले आए हो परिचड आवेश का अनुपार ही बैद्धु भिवाव कहलाता है मैंने क्या बताया प्यारे बत्चो अनन्त से किसी एक आंक परिचड आवेश को उठाईए और विद्धु छेत्र के किसी एक बिंदु तक ले आ देजिए तो ले आने में जो आप कारि कर रहे हैं और जिसको ले के आ रहे हो किसको ले के आ रहे हो परिचड आवेश को ले अनन्त से एकांग परिच्छड आवेश क्यों जीरों को बिद्दु छेत्र के अंदर किसी एक बिंदु तक किसी एक बिंदु तक ले आने में किया गया कार तथा परिच्छड आवेश का अनुपात परिच्छड आवेश का अनुपात ही उस बिंदु का उस बिंदु का बैद्दु विभाव कहलाता है माना कोई परिच्छड आवेश अगर क्यों जीरों है उसको ए तक ले आने में किया गया कारी क्या है डबलु है तो इस बिंदु का जो विभाव होगा वी बराबर या ए तक ला रहे हो ना तो वी ए हो गया ठीक ही है वी ए बराबर क्या हो गया डबलु अपान क्यों नाट यह हो गया इस बिंदु के लिए विभाव का फार्मूला किया गया कारी और परिच्छड आवेश का अनुपाद ही बैदुद भौ कहलाता है यह एक यह एक अधिस रास होती है कौन सी रास होती है अधिस रास होती है ठीक इसका मात्रक चर्चा कर लेते हैं क्या चर्चा कर क्या होता है जूल होता है ठीक और क्यों जूल क्या है आवेश है तो आवेश का मात्रक क्या होता है कुलाम तो जूल प्रती कुलाम या क्या लिख सकते हैं बोल्ट लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं बोल्ट तो इसका एक मात्रक और होता है ठीक हमने क्या बताया इसका मात् किसकी चर्चा करते हैं बीमा की तो बैतुद्भो की बीमा तो बिभाव की बीमा ठीक तो बिभाव की बीमा बराबर किसकी बीमा हो जाएगी कारी की बीमा डबलू की बीमा चली और बटे किसकी बीमा हो जाएगी क्यों जीरो की बीमा तो डबलू की बीमा सब लोग जानते हों प्यारे भच्चों अगर आप नहीं निघाल सकते हैं तो W को आप लिख सकते हो बल गोडे विस्तापन बल की बीमा जानते हैं वुष्टापन दूरी होती है उसके लिए रख देंगे दुमको यह मिल जाएगा ठीक Q not Q not की वीमा क्या होती Q not एक आवेस होता है आवेस की वीमा क्या होती है एक T होती है अब दिखें सबको उपर लेकर जाएगे तो सब को उपर लेके जाएंगे, यह हम आपका है, L power 2 है, लिख लेते हैं, जब यह T की पाउर 1 उपर जाएंगे, तो minus हो जाएंगे, minus 2, minus 2 कर देंगे, minus 3 हो जाएगे, यह A उपर गए, तो 1 की पाउर minus 1 हो गए, तो इस परकार बैदुद भ्व की क्या आ गए, भीमा निकल क यह इसके मात्रक हो गए यह एक अदिस रास हो गए यह इसके रिफनीशन हो गए एक बात आती है वास में कि कभी-कभी बोल्ट के पेपर में प्रशन पोछ लेता है कि एक बोल्ट एक बोल्ट विभाव से आप क्या समझते हैं प्यारे बच्चों यह कभी-कभी एक नंबर का प्रशन बंता है कि एक बोल्ट वै दृबव से अप क्या समझते है तो इस मार्मूले पाये जरा सा ध्यान दीजिए क्या होता है यदि य होजाएग यदि औ सुमजएगा तब जो बिभा होता है तब जो विभाव होगा लिखेंगे तब विभाव किसके बराबर हो जाएगा एक बोल्ट के बराबर हो जाएगा तब विभाव एक बोल्ट के बराबर हो जाएगा अब आप इसको पलगासित कैसे करो समझो मैंने क्या कहा कि यदि एक कुलाम आवेस को जो आप लोग परिछडा आवे करना पड़ता है बच्चो तो वो जो विभव होती है वो एक बोल्ट होती है हमने क्या बता है यदि एक कुलाम आवेश को अनंत से किसी एक बिंदु तक ले आने में किया गया कार एक जूल हो तो उस बिंदु का विभव एक बोल्ट के बराबर होता है तो प्यारे बच्चो यह टॉपिक समझ में आई होगी तो चलते हैं हम लोग अगले टॉपिक की तरफ तब तक आप इसका एक स्क्रिंसाट ले सकते हैं चलिए अब आप लोग के अगली हीडिंग आती है बैद्दुत विभवांतर या बिद्दुत विभवांतर तो उसको भी हम लोग जान लेते है सरल भासा में बिद्दुत विभवांतर चिक बिद्दुत विभवांतर क्या होता है चलिए कि वह थोड़ा सा चेंज करते हैं जिस आवेश को हम लोग अनंत से ला रहे थे उस आवेश को किसी एक बिंदु से लाते हैं किसी एक निश्चित बिंदु से लाते हैं तो चलिए क्या करते हैं कि एक आवेस रखते हैं इस आवेस के चारो और का ये जो छेतर होता है वो क्या कहलाता है बिद्दुद छेतर कहलाता है चली आवेस के चारो और का जो छेतर होगा वो आपका क्या कहलाएगा बिद्दुद छेतर कहलाएगा अब बात आती है कि हम लोग क्या करते इस बार जो है बिदुद छेत्र के अंदर कोई एक point A लिखते हैं एक कोई point क्या लिखते हैं B लिखते हैं बिदुद छेत्र के अंदर किसी भी परिच्छड आवेस को A से B तक लाने में ए से बी तक लाने में जो कारी करते हो वो कारे और आवेस का अनुपात ही बैदुत विभवानतर कहलाता है इन बिंदुों के बीच का बैदुत विभवानतर कहलाता है फिर से एक बार प्यारे बच्चों समझेगा हमने क्या कहा कि बिद्दु छेतर के अंदर इतनी देर तर अनंत से ला रहे थे इस बार हमने क्या कहा बिद्दु छेतर के अंदर किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कारे और आवेश का अनुपात ही उन बिल्दूओं के बीच का बैतुत विभुवांतर कहलाता है तो चलिए लिख लेते हमने हम क्या बता है भीया बिद्दुच्छेत्र के अंदर बिद्दुच्छेत्र के अंदर एक आंक परिच्छड आवेश को एक बिद्दु से दूसरी बिद्दु तक ले जाने में किया गया कारे तथा परिच्छड आवेश का अनुपात ही उन बिंदुओं के बीच का बैद्दुद बिभवांतर कहलाता है ठीक माल लेते हैं भीया एका विभव क्या था वी ए था और वी का विभव क्या था वी भी था तो क्या हो जाएगा वी बी माइनस वी ए बराबर डबलू अपान क्यो नाट तो ए और वी के बीच का जो विभवांतर हो जाएगा वी बी माइनस वी ए बराबर डबलू अपान क्यो नाट आप यहां से भी विभव को परिभासित कर सकते हैं कैसे परिभासित कर सकते हैं जो यह ए है वो ए माल लेंगे आप इनफाइनाइट तो इनफाइनाइट से बी तक ले आने में जो कारी करोगे वो क्या कहलाएगा बी वीमा सब कुछ जो विभाव की होती है वही इसकी भी होती है तो प्यारे बच्चों आप नोट कर लिजिए फिर हम लोग अगले टॉपिक पर बढ़ते हैं चले तो आपकी इसीट से अगली टॉपिक आती है विभाव प्रमारता जो की पेपर के दिस्ट से बोड के पेपर के महत्तो पूर टॉपिक है महत्तो पूर हेड़ी है तो चले बनाते हैं हम लोग बिभाव प्रमारता ठीक बिभाव प्रमारता तो मानते हैं देखें मानते हैं क्या मानते हैं माना एक क्या लेते हैं एक समान बैद्दोच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् क्या है भी है A है और एक दूसरा बिंदु क्या ले लेते हैं B है एक बिंदु पर कोई एक परिछड़ आवेस Q0 है क्या हमने कहा कि बिंदु A पर कोई एक परिछड़ आवेस Q0 है A पर जो विभव है वे क्या मान लेते हैं V A मान लेते हैं और B पर जो विभव मान लेते हैं क्या है V B है तो इन दोनों बिंदों के बीच का जो विभवांतर है वो क्या हो जाएगा बैदर विभवांतर मानते हैं मान लेते हैं क्या मानते हैं माना A पर विभो क्या है वी A है और B पर विभो क्या मान लेते हैं वी B है तो विभोwww takes dv-va बराबर क्या हो जाएगा डबलू अपान क्यों नार किया गया डबलू क्या है वी A और B के बीच परिच्छन आवेस Q0 को ले जाने में किया गया कारी समीकर नमबर क्या बना लेते हैं एक बना लेते हैं अब आप ध्यान से समझिए यहां से अगर हमको waż allerdings क्या गया खा को music कार निकाल ना तो हम को एक बात पता है कि कारे बराबर होता है बलबड़ेबिस्तापन अब बलबड़े इस त cud'm कि बल मालु होता है कि British एक समान बैदय के में रखे आवेस पे जो लगने वाला पल होता है वो q not into e होता है या q into e होता है पर आप सुचिए कि q 0 को इसके बिद्दुचित के बिपरीत लेके जाना है तो हम लोग डारेक्ट तो ले नहीं जा सकते तो इसको मानते हैं कि q 0 को d r a की small दूरी एक छोटी सी दूरी कि अर्विस्तापित करने में किया गया कारे किया गया कारे ठीक तो किया गया कारी क्या है w a b क्या में मन लेता है pak डवलू इबी बराबर क्या हो जालेगा एप गुडे बिस्तापण कितना है आपने लिखाई डी आरры माइनस डी यार लगा देंगे अब बच्चों प्रस्ट उठता है कि माइनस क्यों लगाया गया क्योंकि जो दूरी आप बिस्ताप्त कर रहे हो इहां को Q0 को point C तक ला रहा हो कि minus DR इसले लगा गया क्या हू E बैदुचित इधरी की तरफ है, इसको इधरी की तरफ ला रहे हो, तो क्या कर रहे हो, बैदुचित की विप्रीत दूरियां तै कर रहे हो, तो इसलिए यहां क्या लगा दियागा, रडात्मक चलने लगा गए, ठीक हुआ, तो क्या हो गए, डबलू ए बराबर, डबलू ए ब माइनस का यहाँ मल्टिप्लाई कर देते हैं तो w a b बराबर आपको क्या मिल गए q not minus q not e into कितने हो गए dr हो गए ठीक भी है अब हम क्या करते हैं कि w a b का मान समी करण एक में रख देते हैं तो समी करण नमबर क्या बना लिए दो तो चलिए बच्चो समी करण 2 से समी करण 2 से w a b का मान समी करण एक में रखने पर तो समी करण एक क्या है v b minus v a बराबर w a b w a b के स्थान पर क्या आगए minus q into e into कितने आगए dr और बटे कितना है q not है तो q not से q not आपके क्या हो गए cancel हो गए तो v b minus v a बराबर minus e into कितने हो गए dr तो मानते हैं क्या मान लेते हैं माना कि इन दोनों के विभों का जो अंतर है वो क्या मान लेते है d b मान लेते हैं इन दोनों के विभों का अंतर d b मान लेते है माइनस E इंटू कितने आगए DR अब DR को इधर कर देते हैं तो क्या आगए DR अपांट DR और ये माइनस इधर कर देत E बराबर आगए माइनस DV अपांट DR तो ये विभाव परवरता के लिए सुत्र निकल के आगए तो एक बार जड़ा सा फिर से समझ लिजेगा बिभाव परवरता का परिभासा हम लोग कैसे दे सकते हैं तो देखें ये क्या है DR क्या है वे दूरी है दूरी के साथ बिभाव में होने वाला परिवरतन या दूरी परिवरतन के साथ साथ विभाव परिवर्तन ही क्या कहलाता है विभाव परवर्ता कहलाता है एक समान बैद्दुच्छेत्र में जैसे जैसे दूरी बदलती चली जाएगी वैसे वैसे विभाव भी बदलता चला जाएगा तो आपके जो होगी वो क्या कहलाती है विभाव परिवर्तन के साथ साथ विभाव परिवर्तन ही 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 विभाव परि है ठीक बच्चे तो बच्चो आप लोग इसका एक स्क्रिन साट लेना चाहते हो तो ले लीजेगा तब हम लोग अगले टॉपिक पर बढ़ते हैं तो अब हम लोग अगली हीडिंग मनाएंगे बिंदू आवेस के कारण विभव जो की अगली कुछ हीडिंगों के लिए ये ही कारण विभव बिंदू आवेस के कारण विभव क्या हीडिंग है बच्चो बिंदू आवेस के कारण विभव तो चले समझते हैं तो यानि यह क्या रहे हैं कि कोई एक अगर आवेस जो है बिंदू रूपी हो तो उसके कारण विभव क्या होगा तो वो हम लोग ज़रा से स फ्योग करते हैं माना कोई बिंदू A है जिस पे कोई आवेस क्या है Q है और जो की A है ठीक है एक पर कोई Q आवेस है इससे कुछ मीटर की दूरी पर एक पॉइंट B है वो दूरी क्या माल लेते हैं आर मीटर की दूरी पर एक प्वइंट B है तथा इस से X मीटर कीदूरी पर एक क्या है पिकंद प्र Den a by N Q0 है जिस पे हमको क्या गयाद करना है इसके कारण इस पे क्या गयाद करना है भीभव गयाद करना है तो लिख लेते हैं क्या लिखते हैं माना लो क्यों आवेस है ठीक एसे एक्स मीटर की दूरी पर एसे यक्स मीटर की दूरी पर एक बिन्दू एक बिन्दू क्या है पी है जिस पर विभाग्यात करनी है जिस पर विभाग्यात करनी है चलिए प्यारे बच्चों ध्यान से समझेगा अब हम करते क्या है सबसे पहले हम लोगों को पता करना है कि ए जो कुए है और ये क्यू और क्यू नाट के बीच लगने वाला जो आपका प्रितकरसंड नहीं प्रतिकरसंड बल जो होगा हो ग्यात कर लेते हैं क्या लिखेंगे क्यों तथा क्यों नाट के बीच लगने वाला बल क्या हो जायग अब बराबर वनबरell water for rat art क्यों इंडय क्यों नाट अपान बीच की दूरी क्या होगो है explaining times अब ध्यान से समझेगा, अब आप लोग यहां से एक बास समझेगा, कि यह जो Q0 है, वो हम लोग क्या लगा, Q0 को इधर की तरफ ला रहे हैं, इधर की तरफ ला रहे हैं, अब आवियस के तरफ, यह भी प्लस चार्ज है, यह भी प्लस चार्ज है, तो इसको जब हम लोग कि द्यारी की तरफ लेयाएंगे अपनियां तो आ नहीं जाएगा इसं lawsuit हम लोग क्या लगाएंगे एक बाह बल लगाएंगे क्यूं बाहभार में क्यों इसको प्रतिकरसित कर रहा इतना पर लगाकी तो हम लोग इसी के इतना इसके बराबर ही इसी इस पे एक बाहबल आरूप करेंगे और वो भी इसके विप्रीत दिशा में इसके विप्रीत दिशा में तो लिखेंगे क्या लिखेंगे भीया क्यों जीरो आवेश को क्यों जीरो आवेश को ठीक बी तक लाने में या बिद्दुच्छेत्र के ऐसे लिखते हैं बिद्दुच्छेत्र के बिपरीत ले आने में ले आने में लगाया गया बाह बल लगाया गया वाह बल क्या हो जाएगा तो जो यह एफ है वो एफ बाह लिख लेते हैं बराबर समीकर नंबर क्या बना लिए एक बना लिए अब हम क्या करते हैं ध्यान से समझिएगा ये तो फ का मान निकला है अब हम करते क्या है ये q0 आवेसक को PC direct B तक नहीं लाया जा सकता है तो हम करते क्या है इनको कहते हैं भी है कि DR दूरी बिस्थापित करने में किया गया कार या X माने हो तो आप X ही मान लिजेगा तो Q0 always को एक दूरी दे देते हैं कि मान लेते हैं कि इसको हम लोग C तक लाते हैं стран लाते हैं भी है सी तक या तो सी को न लिखते हो लिखेंगे Q0 always को करने में किया कार krya घा कार ठीक है जो चलिए किया गया कार निकालते हैं अब क्या करेंगोज दो किया गया का तो dx दूरी विस्तापित की हो तो छोटा सा दूरी विस्तापित की हो तो छोटा सा कार भी करोगी तो क्या हो जाएगा d w बराबर बल गुले विस्तापन बल क्या है भी है f y है ठीक f y इंटू विस्तापन कितनी है भी है d x दूरी है तो विस्तापन कितने हो गया dx हो गया तो ध्यान समझे fy का मान कितना है माइनस एक बटे 4 pi epsilon 0 q into q0 upon x square into कितना हो गया dx हो गया ठीक ही यह dw का मान आ गया एक छोटा सा कारे निकाल दिये अब आप लोगों को क्या करना है यहाँ से यहाँ तक नहीं लाना है बलकि हम क्या करते हैं P से B तक Q0 आवेस को P से B तक ले आने में किया गया कारी तो क्या लिखेंगे Q0 को P से B तक लाने में किया गया कारी तो किया गया कारी क्या हो जाएगा W बराबर integration of DW तो ध्यान समझेगा यह जो पी है वो आप लोग कहां से ला रहे हो मान लेते हैं यह जो पी है वो कहां पर था अनन्त दूरी पर था कहां पर था अनन्त पर था कहां तक ला रहे हो आर मीटर की दूरी पर स्थित कोई बिंदू भी है तो यहां क्या हो गए आर हो गया तो डी ड व्लू का माझन रखते हैं जड़ा सब व्लु देड़ेगे सब्सक्राफ और नहीं तो गे टोढ़ dalन नहीं पैशला है उन आद यंका समाञान नहीं पर असमें नहीं घ्रणको क्या कर लेंगे इनका समाञान किन दोढ़ एक माइनस एक फुर्बाई एपस्लाइट पर पिर क्या हो जाएगा q into q not अब आपके सामने क्या बचा इंफाइनाइड से आ एक्स वन अपान एक्स स्क्यार इंटु कितना बच गया दी एक्स बच गया तो अगर एक्स के पावर टू को उपर लेके चले जाएं तो क्या होगा इस सुतर का हम लोग उप्योग करेंगे यहां पर तो क्या आजाएगा बराबर माइनस एक बटे फोर पाई एपसालन नाट क्यू इंटू क्यू नाट फिर अब ध्यान समझेगा इनका हम इंट्रिगरेशन करते हैं एकस के पावर एकस है ठीक एकस है फिर क्या है नहीं फाइनाइट से लगा लेजिएगा तो एन के अ इसको हम लोग आगे की तरफ कर्टीनेयो करते हैं तो इधर के लेक्षर को मिठाते हैं तो ध्यान समझेगा अब हम लोग क्या करते हैं इनको आगे हल करते हैं तो क्या मिलेंगे minus 1 बटे 4 pi epsilon 0 q into कितने आगे q not आगे q into q not x के power minus 2 में से 1 घटा दीजिएगा तो कितना आजाएगा x के power minus 1 आजाएगे पूरे के बटे minus 2 में से 1 घटा ओगे तो कितना आजाएगा minus 1 आजाएगे ठीक limit क्या लगाएगे infinite से r तक अब ध्यान सबजी ये minus इस minus को cancel कर देंगे तो 1 बटे 4 pi epsilon 0 q into q not ये जो power minus 1 है इसको हम लोग अगर बटे में कर देती ये power क्या हो गए प्लस में ये power minus और नीचे चले जाएगे तो power plus हो जाएगा infinite से क्या हो गए r हो गए एक बार अपर लिमिट रख लेते हैं एक बार क्या रख लेते हैं lower limit तो 1 बटे 4 pi epsilon 0 q into q not एक बार क्या रखते हैं अपर लिमिट क्या आ रहते हैं x के स्थान पे आ रख देंगे और एक बार क्या रख देते हैं एक बटे infinite तो इसका कोई मतलब होने वाला नहीं है भी है तो अब क्या आ गए आप लोग क्या निकाल ले थे w तो w बड़ाबर क्या आ गए 1 बटे 4 pi epsilon 0 q into q not upon q into q not into क्या हो गया 1 upon 8 तो यह w का मान आया ठीक भी है अब यह समीकर नंबर आप लोग इससे पहले कौन सा बनाया थे एक बनाया थे यह क्या बना लिए दोसरा बना लिए ठीक अब हम क्या करते है हमको विभव निकालना था क्या निकालना था भी है विभव तो विभव बराबर आपने क्या पढ़ा है ये Q not से Q not cancel हो गए तो last में जो पल्डामी निकल के आए वो क्या निकल के आए भी है V बराबर 1 बटे 4 pi excellent not Q upon कितने आए गए आज तर्थात किसी बिंदू के कारण जो पल्डामी भव होता है 1 बटे 4 pi excellent not Q बटे आज इस फारबूले से बलोग ये बता सकते हैं कि बिभव जो होता है वो आवेस के अंकवान उपाती तथा जो दूरी होगी उसके क्या होता है बिद्दकवान उपाती होता है तो बच्चो I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजिएगा और चैनल पे नए आया होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा बाकी तब तक के लिए हम लोग आपको अगली क्लास में मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिन, जय भारत